Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विजय विद्रोही और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम विजय फैक्टर। विजय फैक्टर में आज बात करेंगे हम जम्मू कश्मीर की। तो जम्मू कश्मीर में क्या 90 पर 5 भारी पड़ेंगे? पहला सवाल। दूसरा सवाल ये है कि क्या जम्मू कश्मीर में सत्ता की चाबी जनता के पास नहीं है जो वोट दे रही है, या सत्ता की चाबी LG के पास है? तीसरा सवाल, क्या बीजेपी कोई खेल रचना चाहती है कि किसी भी कीमत पर जम्मू कश्मीर में बीजेपी का कब्जा हो जाए और वो देश को पहला या जम्मू कश्मीर को पहला हिंदू मुख्यमंत्री देने में कामयाब हो जाए और उसके लिए उसने साजिश, पॉलिटिकल साजिश, सारा खेल रचना शुरू कर दिया है और LG को आगे बनाया रखा जा रहा है। सबसे बड़ी बात सब है कि 90 में पर 5 हावी, तो 5 कौन है जो हावी है? 5 लोग वो हैं, एक है, दो महिलाएं हैं इसमें, दो कश्मीरी पंडित हैं और एक है पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर से आया हुआ शरणार्थी। अब आप कहेंगे कि 90 सीटें हैं, 90 विधायक हैं, उन पर 5 कैसे हावी हो सकते हैं? पहली बात तो ये है कि ये नॉमिनेटेड है। कायदा ये होना चाहिए लोगों के अनुसार कि अगर गठबंधन की सरकार या कोई अपने दम पर सरकार बनाने में कामयाब हो जाता है तो LG को उस नई सरकार के साथ उनकी सलाह के आधार पर ये 5 लोगों की नियुक्ति या नामांकन करना चाहिए। लेकिन, लेकिन कहानी ये आ रही है सूत्रों के अनुसार कि बीजेपी ने तय कर लिया है, कुछ लोग कह रहे हैं कि नाम भी तय कर लिए हैं, घोषणा होनी बाकी है, कुछ लोग कह रहे हैं कि पर्दे के पीछे चीज़ें सामने आ भी चुकी हैं और 5 नामों की का चयन कर लिया गया है LG की तरफ से और इसमें गृह मंत्रालय की राय लेकर चयन कर लिया गया है। ये बीच का रास्ता निकाला गया है। जो कह रहे थे कि नवगठित सरकार की सलाह पर होना चाहिए, वो कह रहे हैं कि पांचों के नामांकन के मामले में नियम ये है कि LG गृह मंत्रालय, केंद्रीय गृह मंत्रालय यानी अमित शाह की सलाह पर 5 का नियुक्ति करेंगे। आप कहेंगे ये 5 का क्या महत्व जब 90 का है? 5 का महत्व इसलिए है कि अगर 90 की विधानसभा होती है तो 46 बहुमत के लिए चाहिए, अगर 95 की विधानसभा होती है तो 48 बहुमत के लिए चाहिए। जम्मू कश्मीर में एक एक वोट की मारामारी है, एक एक सीट की मारामारी है। एक तरफ नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस और पैंथर पार्टी का गठबंधन है, दूसरी तरफ बीजेपी अकेली चुनाव लड़ रही है, तीसरी तरफ पीडीपी अपना जोर लगाए हुए है, फिर राशिद इंजीनियर की पार्टी, अपनी पार्टी, छोटी पार्टी, बड़ी पार्टी, निर्दलीय, बागी, विद्रोही, ये तमाम लोग शामिल हैं।
और जम्मू कश्मीर बड़ा संवेदनशील है, उसका एक कुछ इंटरनेशनल बॉर्डर पाकिस्तान से मिलता है, लाइन ऑफ कंट्रोल पाकिस्तान से मिलती है, चीन से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल मिलती है, एक हिस्सा पाकिस्तान के कब्ज़े में है, एक हिस्सा अक्साई चीन वाला चीन के कब्ज़े में है। और ऐसे संवेदनशील में क्षेत्र में क्या बीजेपी को अपनी थोड़ी पेटी पॉलिटिक्स करनी चाहिए क्या? ये एक बड़ा सवाल उठता है। या एक स्थायी सरकार हो, केंद्र के सहयोग से सरकार चले, इस बात की व्यवस्था करनी चाहिए। अब बीजेपी क्यों चाहती है कि उसका कब्जा हो जम्मू कश्मीर में? क्यों चाहती है कि जम्मू कश्मीर को पहला हिंदू मुख्यमंत्री बने? इससे जम्मू कश्मीर की जनता को लाभ हो ना लो हो, पूरे भारत भर में बीजेपी ये फैला कर पाएगी, ये बात पहुंचा पाएगी कि देखिए जम्मू कश्मीर मुसलमानों के इलाके में भी हिंदू मुख्यमंत्री कर दिया। अब वो नए सिरे से इस बहाने महाराष्ट्र और झारखंड में हिंदू मुस्लिम का खेल करेगी। नए सिरे से वो हिंदू के जो अतिवादी तत्व हैं या जो उग्र हिंदुत्व में विश्वास करते हैं, उनके थ्रू पोलराइजेशन की कोशिश करेगी। जैसे धारा 370 हटाई गई जम्मू कश्मीर से, तो जम्मू कश्मीर में या ख़ास तौर से घाटी में तो बीजेपी को कोई लाभ नहीं हुआ, उल्टा नुकसान ही हुआ। जम्मू में कितना लाभ मिलता है वो चुनाव के नतीजों से पता लग ही जाएगा, लेकिन परसेप्शन के लेवल पर बीजेपी ने इसका फ़ायदा पूरे भारत में उठा उठाया कि देखिए पहली बार केंद्र में ऐसी पार्टी आई है जिसने 70 साल से जो काम कांग्रेस नहीं कर पाई वो एक झटके में कर दिखाया और धारा 370, आर्टिकल 370 को उठाकर फेंक दिया। इससे उन्होंने हिंदू मुसलमान किया, अपने हिंदू वोटरों को पोलराइजेशन पोलराइज किया और जो कुछ समझदार किस्म के हिंदू थे वो भी इस बहाव में बह गए। तो अब ऐसा ही काम कुछ बीजेपी करना चाहती है। उसको लग रहा है कि Haryana की संभावित हार, जम्मू कश्मीर की संभावित हार का उल्टा असर महाराष्ट्र में पड़ेगा, झारखंड के विधानसभा चुनाव में पड़ेगा और ऐसे में अगर वो सत्ता की चाबी जो LG के पास है उसके थ्रू पाँच का तो इंतजाम हो ही गया, अब बीजेपी को तो 43 चाहिए बहुमत के लिए, क्योंकि पांच अन्य तो उनकी जेब में है, मुट्ठी में है। कांग्रेस गठबंधन को 48 चाहिए क्योंकि ये पांच तो उनका साथ देने वाले नहीं है, और थोड़ा बहुत कुशन भी चाहिए, कम से कम पचास बावन चाहिए, और बीजेपी का तो 43 से काम चल ही जाएगा, पांच अन्य जेब में और बाकी कौन हिम्मत करेगा बीजेपी को में तोड़फोड़ करने की। तो ये खेल खेलने की कोशिश की जा रही है। इसमें बीजेपी कितना कामयाब होगी ये तो कल पता लगेगा।
क्योंकि अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस अपने दम पर सत्ता में आ जाती है, मान लीजिए अपने दम पर 48 पर पहुंच जाती है, तो बीजेपी का ये प्रोग्राम फेल हो जाएगा। अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस अपने दम पर 40-41 पर भी टिकती है तो पीडीपी तो बिना शर्त के समर्थन देने के लिए तैयार है, अभी से समर्थन देने के लिए तैयार है। फारूक अब्दुल्ला का भी नया बयान आ गया है, वो कह रहे हैं कि भले ही हम अपने दम पर सत्ता में आ जाएं फिर भी हम पीडीपी को अपने साथ लेकर चलेंगे, अपनी सरकार का हिस्सा बनाएंगे। तो ये तो पैक्ट हो ही गया। तो मोटे तौर पर अगर 40-42 मिलती है बीजेपी कांग्रेस प्लस को, यानी कांग्रेस और एनसी को, और 5-6 सीटें पीडीपी को मिलती हैं, तो ये मिलकर आसानी से 48 के आंकड़े तक पहुंच जाएंगे और बीजेपी का पहला हिंदू मुख्यमंत्री बनाने का मंसूबा फेल हो जाएगा। लेकिन बीजेपी कोई मौका छोड़ना नहीं चाहती। अब देखना दिलचस्प होगा कि चुनाव के नतीजे क्या बीजेपी को इस तरफ लेकर जाते हैं या फिर हमें नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और पीडीपी की मिलीजुली सरकार नज़र आती है। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए।